हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं अरोपों के मामले में मीडिया के सवालों का जवाब देते हुए राजसो मंतरी हरीश चोधरी ने कहा कि कुछ लोग मुझे बदनाम करने की साजिश के तहट कमरेश पजापत के परिवार वालों का इस्तमाल कर रहे हैं जूटे वो बेबुनियाल आरोप लगाए जा रहे हैं ऐसे परदे के पीछे राजनिती करने वालों से कहना चाहता हूँ कि सिध्धानतों की राजनिती करें मुझ से मुकाबला करना है तो मैदान में आकर करें यह बाड मेर है यहां की जनता सब जानती है ऐसे में इस तरह जैपूर में बैट कर साजिशे करना छोड़ी है सत्य परेशान हो सकता है परेशान नहीं उन्होंने कहा की पुलिस से मीली भक्ती के आरोप लगाई जा रहे हैं मेरे राजनितीक जीवन के 25 सालों में बाड मेर तो क्या पूरे राजिस्थान या फिर कहीं पर भी पुलिस पर दबाव या लूस टॉक तक नहीं की मीडिया भी अपने स्थर पर तत्यों को उजागर करें ताकि सही संदेश आमजन में जाए तीसरी लहर को लेकर बाड मेर वर राजिस्थान सतर के है चौधरी पत्रकारों को संभोधित करते हुए राजिस्व मंत्री लग रहे हैं इसी भी चिंता का विशय है कि 18 से कम उम्रवर्ग के लिए वैक्सीन अभी तक आई नहीं है आशंका यह जताई जा रहे है कि जब दोनों वर्ग 18 से 45 वह 45 से अधिक उम्रवर्ग के लिए काफी पर्याप्त मात्रा में वैक्सिनेशन हो जाएगी 18 से कम उम्र के लिए वैक्सिनेशन नहीं होने के कारण कोविड का असर ज्यादा रहेगा उसके लिए ऑक्सिजन वो बच्चों के दवाई के संधर्ब वह बैट समय तमाम तैयारिया वह विवस्ताय राजिस्ता सरकार ने कर ली है इस मोके पर पूर्व मंत्री वह शिव विधायक अमीन खान बाडमेर विधायक मेवाराम जैन, चोवटन विधायक पदमाराम मेघावल, जिला प्रमुक महेंदर चोधरी, कॉंग्रेश जिला अध्यक्ष फतेखान मौजूद रहे जागरू टीवी के बाडमेर से ठाकराराम मेघावल की रिपोर्ट